स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, Saiga Antelope के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, International Union for Conservation of Nature यानी आईयूसीएन द्वारा Saiga Antelope प्रजाति की श्रेणी को गंभीर रूप से लुप्तप्राय से बदलकर निकट संकटग्रस्त में बदल दिया गया था। दो, यह कजाकिस्तान, मंगोलिया, रूसी संघ और उज्बेकिस्तान में खंडित आबादी में पाया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Saiga Antelope हाल ही में International Union for Conservation of Nature यानी आईयूसीएन द्वारा सैगा मृग प्रजाति की श्रेणी को गंभीर रूप से लुप्तप्राय यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड से बदलकर निकट संकटग्रस्त यानी नियर थ्रेटेंड कर दिया गया है। अतः कथन एक सही है। सैगा मृग एक बड़ा प्रवासी शाकाहारी जानवर है। बड़े आकार और लचीली नाक वाले इस मृग की उपस्थिति बेहद असामान्य है, जिसकी आंतरिक संरचना एक फिल्टर की तरह काम करती है। उनकी बड़ी नाक गर्मियों में झुंड द्वारा उड़ाई गई धूल को छान लेती है और सर्दियों में बर्फीली हवा को उनके फेफड़ों तक पहुंचने से पहले गर्म कर देती है। यह खुले शुष्क मैदानी घास के मैदानों और अर्ध शुष्क रेगिस्तानों में निवास करता है। मृग एक समय पूरे यूरेशियन स्टेपी में पाए जाते थे। यह घास का विशाल मैदान है जो यूरोप में हंगरी से लेकर एशिया में मंचूरिया तक फैला हुआ है। वर्तमान में यह कजाकिस्तान, मंगोलिया, रूसी संघ और उज्बेकिस्तान में विखंडित जनसंख्या में पाया जाता है। अतः कथन दो सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। हाल ही में खबरों में रहा Kawal Tiger Reserve किस राज्य में स्थित है? A Maharashtra, B Odisha, C Telangana, D Andhra Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी तेलंगाना। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Kawal Tiger Reserve यह तेलंगाना के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है, जिसके एक तरफ गोदावरी नदी और दूसरी तरफ महाराष्ट्र की सीमा है। यह दक्कन प्रायद्वीप मध्य उच्च भूमि का हिस्सा है। यह रिजर्व गोदावरी और कदम नदियों का जलग्रहण क्षेत्र है, जो अभ्यारण्य के दक्षिण की ओर बहती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रहा कर्रार मानव रहित कॉम्बैट एयर व्हीकल यानी यूसीएवी किस देश से संबंधित है? ए रूसी संघ, बी ईरान, सी संयुक्त राज्य अमेरिका, डी इजराइल।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, ईरान। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। कर्रार लड़ाकू ड्रोन, यह ईरान द्वारा विकसित एक मानव रहित लड़ाकू वायु वाहन यानी यूसीएवी है। यह पहला दीर्घकालिक युद्ध सक्षम ईरानी ड्रोन है। इसे रणनीतिक रूप से सीमावर्ती क्षेत्रों में तैनात किया जाएगा। यह वायु रक्षा इकाइयों को पारंपरिक मानवयुक्त लड़ाकू विमानों की तुलना में काफी कम लागत पर शत्रुतापूर्ण हवाई खतरों को रोकने और बेअसर करने की क्षमता प्रदान करेगा। अगला प्रश्न है, Debenture के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Debenture एक प्रकार का बॉन्ड या अन्य ऋण साधन है जो संपार्श्विक के बिना असुरक्षित होता है। दो, निगम और सरकारें दोनों अक्सर पूंजी या धन जुटाने के लिए Debenture जारी करते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Debenture एक प्रकार का बॉन्ड या अन्य ऋण साधन है जो संपार्श्विक के बिना असुरक्षित होता है। अतः कथन एक सही है। चूंकि Debenture का कोई संपार्श्विक समर्थन नहीं होता है, इसलिए उन्हें समर्थन के लिए जारीकर्ता की साख और प्रतिष्ठा पर निर्भर रहना चाहिए। पूंजी या धन जुटाने के लिए निगम और सरकारें दोनों अक्सर Debenture जारी करते हैं। अतः कथन दो सही है। अधिकांश बॉन्ड के समान Debenture समय समय पर ब्याज भुगतान कर सकते हैं, जिन्हें कूपन भुगतान कहा जाता है। परिवर्तनीय Debenture ऐसे बॉन्ड हैं जो एक विशिष्ट अवधि के बाद जारीकर्ता निगम के इक्विटी शेयरों में परिवर्तित हो सकते हैं। गैर परिवर्तनीय Debenture पारंपरिक Debenture हैं जिन्हें जारीकर्ता निगम की इक्विटी में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। परिवर्तनीयता की कमी की भरपाई के लिए निवेशकों को परिवर्तनीय Debenture की तुलना में उच्च ब्याज दर से पुरस्कृत किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय इतिहास से संबंधित शब्द Kayotsarg है। ए, एक यौगिक आसन, बी, एक प्रमुख विधिक अधिकारी, सी, एक साहित्यिक कृति, डी, मालाबार तट का एक प्राचीन बंदरगाह। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, एक यौगिक आसन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Kayotsarg एक यौगिक आसन है जो जैन धर्म से संबंधित ध्यान प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। Kayotsarg का शाब्दिक अर्थ है शरीर को भूल जाना, अर्थात किसी भी प्रकार के शारीरिक आराम एवं शारीरिक गतिविधियों को त्याग देना। इस प्रकार स्थिर रहना या खड़े हो जाना जिससे आत्मा के वास्तविक स्वरूप पर ध्यान केंद्रित किया जा सके।
जैन धर्म में तीर्थंकर को या तो योग मुद्रा में बैठा हुआ या Kayotsarg मुद्रा में खड़ा हुआ दर्शाया गया है। उदाहरण, कर्नाटक की श्रवण बेलगोला में अरिहंत बाहुबली की मूर्ति Kayotsarg मुद्रा में अवस्थित है, जिनके बारे में कहा जाता है कि आत्मा के वास्तविक स्वरूप पर ध्यान केंद्रित करने के लिए वह एक वर्ष के लिए Kayotsarg मुद्रा में खड़े हुए थे। अगला प्रश्न है, चालियार एवं काबिनी नदियों का उद्गम भारत के किस राज्य से होता है? A Karnataka, B Kerala, C Tamil Nadu, D Telangana. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केरल। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। चालियार केरल की चौथी सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई एक सौ उनहत्तर किलोमीटर है। चालियार को चूलिका नदी या बेपोर नदी के नाम से भी जाना जाता है। चालियार का उद्गम केरल के वायनाड पठार में एलाम बालारी पहाड़ियों से होता है। यह मुख्य रूप से केरल के मलप्पुरम जिले एवं कोझिकोड जिले से होकर बहती है। यह नदी लक्षद्वीप सागर में एक अच्छी यानी एस्चुरी से मिलती है, जिसके दक्षिणी भाग को चालियाम और उत्तरी भाग को बेपोर के नाम से जाना जाता है। काबिनी नदी दक्षिणी भारत में कावेरी नदी की प्रमुख सहायक नदियों में से एक है। यह केरल के वायनाड जिले में पनामारम नदी और मनंथावादी नदी के संगम से उत्पन्न होती है। यह कर्नाटक के तिरुमकुदालु नरसीपुरा में कावेरी नदी से मिलती है। अगला प्रश्न है, Abartelphusa Namdaffensis है। ए मछली की एक प्रजाति, बी केकड़े की एक प्रजाति, सी कछुए की एक प्रजाति, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केकड़े की एक प्रजाति। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Abartelphusa Namdaffensis मीठे जल के केकड़े की एक प्रजाति है। इसे हाल ही में नामदफा टाइगर रिजर्व में एक छोटी सी जलधारा के किनारे खोजा गया है। इसके जीनस यानी Abartelphusa का नाम अबोर हिल्स के नाम पर रखा गया है, जबकि प्रजाति नामदफेंसिस का नाम नामदफा संरक्षित क्षेत्र के नाम पर रखा गया है। यह हिमालय क्षेत्रों में पाया जाने वाला पहला गेकार्सिनुसिडे है। मीठे जल के केकड़ों को दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, पोटामिडे और गेकार्सिनुसिडे। पूर्वी हिमालयी जैव विविधता हॉटस्पॉट में अरुणाचल प्रदेश के नामदफा और अबोर हिल्स दो बड़े संरक्षित क्षेत्र हैं। नामदफा, जिसे वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में एक राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था, अपनी समृद्ध जैव विविधता के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न है, वह दर जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक यानी भारत के लिए आरबीआई धन की कमी की स्थिति में वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उधार देता है, कहलाती है। ए रिवर्स रेपो, बी नकद आरक्षित अनुपात, सी Repo Dar, डी वैधानिक तरलता अनुपात।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, Repo Dar. चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। पॉलिसी Repo Dar. रेपो रेट वह दर है जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक यानी भारत के लिए आरबीआई धन की कमी की स्थिति में वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उधार देता है। यहाँ केंद्रीय बैंक प्रतिभूति खरीदता है। स्थायी जमा सुविधा यानी एसडीएफ। एसडीएफ एक लिक्विडिटी विंडो है जिसके माध्यम से आरबीआई बैंकों को अतिरिक्त तरलता या लिक्विडिटी को अपने पास रखने का विकल्प देगा। यह रिवर्स रेपो सुविधा से अलग है क्योंकि इसमें बैंकों को धन जमा करते समय संपार्श्विक प्रदान करने की आवश्यकता नहीं होती है। सीमांत स्थायी सुविधा दर। एमएसएफ अनुसूचित बैंकों के लिए आपातकालीन स्थिति में आरबीआई से रात भर उधार लेने को एक विंडो है, जब अंतर बैंक लिक्विडिटी पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। नगद आरक्षित अनुपात यानी सीआरआर। सीआरआर के अंतर्गत वाणिज्यिक बैंकों को केंद्रीय बैंक के पास एक निश्चित न्यूनतम राशि जमा के रूप में रखनी होती है। वैधानिक तरलता अनुपात यानी एसएलआर। एसएलआर जमा का न्यूनतम प्रतिशत है जिसे एक वाणिज्यिक बैंक को तरल नकदी, सोना अथवा अन्य प्रतिभूतियों के रूप में बनाए रखना होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, तथागत Gautam Buddha के जन्म, ज्ञानोदय और महापरिनिर्वाण के रूप में इसे तिहरा धन्य दिवस माना जाता है। दो, बोधि विहार वह स्थान है जहां भगवान बुद्ध का जन्म हुआ है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। यह बौद्ध धर्म के संस्थापक Gautam Buddha के जन्म को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। इसे वेसाक के नाम से भी जाना जाता है। वैश्विक समाज में बौद्ध धर्म के योगदान को देखते हुए वर्ष 1999 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस दिवस को मान्यता दी गई थी। Gautam Buddha के जन्म, ज्ञानोदय और महापरिनिर्वाण के रूप में इसे तिहरा धन्य दिवस माना जाता है। अतः कथन एक सही है। बुद्ध पूर्णिमा आमतौर पर अप्रैल और मई माह के बीच पूर्णिमा को पड़ती है और यह भारत में एक राजकीय अवकाश है। इस अवसर पर कई भक्त बिहार के बोधगया में स्थित यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल महाबोधि विहार जाते हैं। बोधि विहार वह स्थान है जहां भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अतः कथन दो सही नहीं है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। आगे बढ़ने से बता दें कि दृष्टि आईएएस के स्टेट PCS के सभी ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर 20 से 50 परसेंट तक की छूट है। ये ऑफर 21 से 25 जनवरी तक उपलब्ध है। ऑफर का लाभ उठाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन भारत सरकार अधिनियम 1935 की धारा तिरानवे पर आधारित है। दो, राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा को इसके जारी होने के एक महीने के भीतर संसद के दोनों सदनों में अनुमोदित किया जाना चाहिए। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।